मुझार दोस्तों आज हम सीखेंगे किसी संख्या के इकाई का अंग पांच होने पर वर्ग यानि स्कॉयर निकालने का सबसे आसान तरीका हाँ दोस्तों किसी भी संख्या के इकाई का अंग लाश्ट यूनिट अगर फाइब है तो उसका बड़ी ही आसान तरीके से हम उसका वर्ग निकाल सकते हैं उसका स्कॉयर निकाल सकते हैं दोस्तों आपको पहले बता दू कि 5 का वर्ग आप सबको मालूम ही होगा 5 का वर्ग 25 होता है इसलिए दोस्तों और एक बात ये बता दूं दोस्तों कि किसी भी संख्या के बाद आने वाली संख्या जैसे 2 के बाद 3 आता है 4 के बाद 5 आता है 6 के बाद 7 आता है 8 के बाद 9 आता है इसी तरह दोस्तों ये बाद आने वाले संख्या का प्रियोग पड़ेगा हमी यूज पड़ेगा आए दोस्तों देखते हैं सबसे पहले देखते हैं दोस्तों 15 का वर्ग या स्क्वायर क्या होगा दोस्तों 15 15 का लाश्ट का अंग 5 है तो दोस्तों 5 का वर्ग आपको मालूम ह होगा 25 होता है तिसलिए हम दोस्तो 25 लिख देते हैं अब दोस्तो इसके बाइंग और संख्या जो लेफ साइड में है एक दोस्तो एक के बाद आने वाली संख्या 2 होती है तो इसका आपस में मल्टिप्लाई कर देंगे 2 अंजा 2 दोस्तो 15 का वर हमें बड़े आसान तरीके से निकल आया 225 इसी तरह दोस्तो 25 का वर देखिए दोस्तो उसी प्रकार 5 का वर दोस्तो 25 और 2 के बाद आने वाली संख्या 3 तो दोस्तो 25 उसी तरह दिख देते हैं और 3 तूजा 6 है ना दोस्तो आसान आए आगे और देखते हैं 55 का वर 55 उसी प्रका दोस्तो लाश्ट के 5 का वर 25 और लेफ साइड 5 के बाद आने वाली संख्या 6 तो 25 दोस्तो उसी तरह लिख देते हैं और 6 फाइब जा 30 ये दोस्तो 3,025 इसी तरह दोस्तो 85 लाश्ट की सर 5 का वर 25 और 8 के बाद आने वाली संख्या 9 तो दोस्तो 25 उसी तरह लिख देंगे और 8,9 जा 72 देख रहा हैं दोस्तो इसी परकार दोस्तो लाश्ट 95 फाइब का वर 25 और 9 के बाद आने वाली संख्या 10 तो दोस्तो 25 उसी तरह लिख देंगे और 9 तेंजा 90 थैंकि दोस्तो आगे नेक्स्ट वीडियो में थीरी डिचित का तीन अंकों की संख्याओं का हम वर कैसे निकालेंगे बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे इसलिए दोस्तो हमारा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें झाले बहुत हम वे मर वीडियो ठसका है